वेल, दोस्तों आज की वीडियो मेनली दो कैटेगरी के अंदर डिवाइड होने वाली है। अब देखो पहली कैटेगरी के अंदर तो वो लोग आते हैं जिनका सिविल स्कोर बहुत ज्यादा बेकार है या फिर अभी उनका क्रेडिट स्कोर बिल्ड ही नहीं हुआ है और वो लोग अपना पहला Credit Card अप्लाई करना चाहते हैं। और दूसरी कैटेगरी के अंदर हमारे वो लोग आते हैं जिनका सिविल स्कोर तो बिल्ड हो चुका है और वो भी अपना पहला Credit Card अप्लाई करना चाहते हैं जो कि थोड़ा डिसेंट लेवल का होना चाहिए और उसके साथ साथ वो Lifetime Free भी होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे जो हमारी पहली कैटेगरी है उसमें Credit Card अप्लाई करने के सिर्फ तीन ऑप्शन मिलते हैं। सबसे पहले तो आप कार्ड टू कार्ड बेसिस पे अप्लाई कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखना इस ऑप्शन को जब आप लेते हो तो भाई आपके पेरेंट्स के पास कोई ना कोई Credit Card होना चाहिए, उसके थ्रू आपको Credit Card दिया जाता है। लेकिन अगर आप इस मेथड के थ्रू Credit Card अप्लाई करते हो तो भाई आपके सिविल के अंदर कोई भी इंक्वायरी नहीं बढ़ेगी, आपका सिविल स्कोर यहाँ पे जनरेट भी नहीं होगा और बढ़ेगा भी नहीं। और दूसरा ऑप्शन आता है कि भाई अगर आप सैलरी पर्सन हो तो बैंक आपको खुद प्री अप्रूव के बेसिस पे Credit Card ऑफर करता है और उस सिचुएशन के अंदर भी आप Credit Card अप्लाई कर सकते हो जो कि आपको कम लिमिट के साथ मिलता है। और फिर उसके बाद जो हमारे यहाँ पे तीसरा ऑप्शन बचता है वो है एफडी बेस्ड Credit Card. अब देखो आपको यहाँ पे एक फिक्स डिपॉजिट करवानी पड़ती है किसी भी बैंक के अंदर, आपका चाहे वो अकाउंट हो या फिर ना हो, आपको एक डेडिकेटेड बैंक दे दिया जाएगा, आप उसी बैंक के अंदर एफडी करवाते हो तो एफडी के अगेंस्ट आपको Credit Card इशू करके दिया जाता है जो कि आपकी एफडी के लिमिट का 90 से 100% के आसपास का होता है। लेकिन इस पहली कैटेगरी के अंदर आपको पता है प्रॉब्लम क्या है, यहां पे आपको भाई बहुत ही ज्यादा लिमिटेड ऑप्शन देखने को मिलते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको इन सब में से जो भी बेस्ट ऑप्शन रहेगा वो बताने वाला हूं। लेकिन दूसरी कैटेगरी के अंदर हमको डिसेंट लेवल के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं और मैं आपको उसी हिसाब से डिसेंट लेवल के ऑप्शन ही सजेस्ट करूंगा। अभी हम सबसे पहले देख लेते हैं कि दूसरी कैटेगरी के अंदर हमारे पास कौन कौन से ऑप्शन अवेलेबल हैं। अब दोस्तों पहले ऑप्शन के अंदर मैंने Axis Bank के दो बहुत बेसिक लेवल के कार्ड रखे हैं। सबसे पहला हमारा आता है Axis Bank का नियो कार्ड और दूसरा माइजोन Credit Card. अब देखो वैसे तो इन दोनों कार्ड के अंदर जो ऑफर है भाई बिल्कुल ही बकवास है। मैं इन Credit Card को पिछले दो साल से यूज कर रहा हूं और मेरे को भाई आज तक एक रुपए का बेनिफिट नहीं हुआ। लेकिन अगर आप Axis Bank में अपना पहला Credit Card अप्लाई करना चाहते हो तो भाई आपके लिए सबसे बेस्ट नियो हो सकता है और उसके बाद थोड़े अपर लेवल पे आपके लिए माइजोन बेस्ट हो सकता है। अब देखो नियो कार्ड का मेजर बेनिफिट ये है कि अगर आप इसका यूज करके जोमेटो पे इसके थ्रू शॉपिंग करते हो यानी कि ऑर्डर अपना बुक करते हो तो यहां पे आपको अप टू फोर्टी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। लेकिन इस डिस्काउंट को अवेल करने के लिए आपका मिनिमम ऑर्डर वैल्यू दो सौ रुपए का होना चाहिए, तब जाके आपको यहाँ पे मैक्सिमम एक सौ बीस रुपए का डिस्काउंट दिया जाएगा। और ये डिस्काउंट आप मंथ में दो बार ले सकते हो। लेकिन मैं इस डिस्काउंट की मैं आपको रियलिटी बताऊं, जब मैं ये डिस्काउंट लेने गया ना तो ऐप के अंदर जो मेरे को प्री अप्रूव ऑफर मिले ना वो भाई इससे कहीं ज्यादा बेटर थे। बाकी अमेज़न पे के थ्रू अगर आप यूटिलिटी बिल पेमेंट करते हो तो वहां पे भी आपको अप टू फाइव परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। इनकी कुछ टर्म एंड कंडीशन है, मिनिमम मैक्सिमम आप यहाँ पे देख लेना। और वहीं पे अगर बात की जाए माइजोन कार्ड की तो यहाँ पे आपको पेटीएम वगैरह पे अगर आप शॉपिंग करते हो या फिर स्विगी वगैरह पे, तब जाके आपका ये वाला कार्ड काम आ सकता है। मैं यहाँ पे ऑफर वगैरह लगा दूंगा, वो भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ Axis Bank के बिल्कुल बेसिक कार्ड है। अगर आपको ये दोनों कार्ड में से कोई सा भी कार्ड Lifetime Free मिलता है तो, तो आप ले सकते हो, वरना नियो कार्ड के लिए आपको ढाई सौ रुपए और माइजोन कार्ड के लिए अगर आपको पांच सौ रुपए देना पड़ रहा है तो भाई आपके लिए दोनों ही कार्ड बकवास हो सकते हैं। अब दोस्तों हमारे यहाँ पे जो दूसरे नंबर पे कार्ड आता है वो है आईसीआईसीआई बैंक का अमेज़न पे Credit Card. अब देखो मैं जैसे जैसे कार्ड के नंबर बढ़ाता जा रहा हूं आप समझ जाना इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए थोड़ी बहुत एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी बढ़ सकती है, यानी कि आपका सिविल स्कोर जितना तगड़ा होता जाता है उस हिसाब से मैं आपको Credit Card बताते जा रहा हूं। अब इस Credit Card को भी मैं पिछले तीन साल से यूज कर रहा हूं और भाई मैं आपको लिटरली बता रहा हूं, मैं एक बार भी डिसअपॉइंटेड नहीं हुआ, क्योंकि सबसे पहले तो ये वाला कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री बेसिस पे दिया जाता है, यानी कि इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए ना ही तो आपको एक भी पैसा ज्वाइनिंग फीस देने की जरूरत है और ना ही आपको एक भी पैसा एनुअल चार्जेस देने की जरूरत पड़ेंगे। अब देखो इस कार्ड का जो मेजर बेनिफिट है, अगर आप इस कार्ड का यूज करके अमेज़न पे शॉपिंग करते हो तो यहां पे अगर आप प्राइम यूजर हो तो आपको फाइव परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक दिया जाएगा और अगर आप नॉन प्राइम यूजर हो तो यहां पे आपको थ्री परसेंट का कैशबैक दिया जाएगा। अब ध्यान रखना, आपको प्राइम कस्टमर बनने के लिए भी कुछ पैसे पे करने पड़ते हैं, तो भाई वो भी आप याद रखना। लेकिन भाई अभी इस कार्ड के अंदर थोड़ा बहुत डीवैल्यूएशन कर दिया गया है। बेसिकली होता यह था, आप जितना भी कैशबैक इस कार्ड के थ्रू अर्न करते थे वो आपका अमेज़न पे बैलेंस के अंदर जाता था और आप अमेज़न पे बैलेंस का हंड्रेड परसेंट यूज किसी भी शॉपिंग में कर सकते थे। लेकिन भाई अभी उस अमेज़न पे को यूज करने में थोड़ी बहुत लिमिटेशन लगा दी गई है, आप अब उसका कुछ परसेंट ही यूज कर सकते हो, बाकी जितना भी पेमेंट है आपको अदर पेमेंट मेथड के थ्रू पे करना पड़ेगा। अब दोस्तों जो मैं आपको नेक्स्ट Credit Card बताने वाला हूं वो है हमारा एसबीआई का सिंपली क्लिक Credit Card. अब देखो सबसे पहली बात तो भाई मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि आपको मैं लाइफ टाइम फ्री कार्ड बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे मैं आपको रियलिटी बता देता हूं। इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे पांच सौ रुपए ज्वाइनिंग फीस और पांच सौ रुपए एनुअल चार्जेस देने पड़ते हैं, जिनको कि आप खत्म करवा सकते हो। लेकिन इस कार्ड को मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि भाई इस कार्ड के अंदर जो बेनिफिट है वो बहुत तगड़े लेवल के हैं। सबसे पहले तो इस कार्ड के अंदर आपको welcome benefit ही पांच सौ रुपए का मिल जाता है, जो आपने यहाँ पे ज्वाइनिंग फीस दी थी वो वहीं पे खत्म हो जाएगी आपकी, सिर्फ आपके यहाँ पे जीएसटी एक्स्ट्रा गई है। और अगर आप इस कार्ड के एनुअल चार्जेस को भी खत्म करवाना चाहते हो तो इस कार्ड के थ्रू अगर आप एक साल के अंदर मिनिमम एक लाख रुपए भी स्पेंड कर देते हो तो यहाँ पे जो आपके एनुअल चार्जेस है उनको भी वेव ऑफ कर दिया जाएगा। अब एक बार मैं आपको इस कार्ड के जो मेजर बेनिफिट है वो भी क्लियर कर देता हूं। तो भाई सबसे पहले तो एसबीआई के कुछ पार्टनर ब्रांड्स हैं, इन ब्रांड्स पे अगर आप इस कार्ड का यूज करके शॉपिंग करते हो तो यहाँ पे आपको unlimited ten x reward point दिए जाते हैं और इसके अलावा इसका यूज आप ऑनलाइन कहीं पे भी करो वहां पे भी आपको फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट दिए जाते हैं। बाकी ऑफलाइन में भी आपको वन परसेंट का अनलिमिटेड रिवॉर्ड पॉइंट दिया जाता है। अब देखो इन रिवॉर्ड पॉइंट को लेकर आप ज्यादा कंफ्यूज मत होना, क्योंकि अगर आपके पास एक रिवॉर्ड पॉइंट है तो उसकी वैल्यू आपकी जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव रुपए होती है, यानी कि अगर आपके पास चार रिवॉर्ड पॉइंट है तब जाके उसकी वैल्यू एक रुपए होती है। तो भाई इस हिसाब से आप कैलकुलेट कर लेना और इसको आप कभी भी रिडीम कर सकते हो। अब देखो ये वाला कार्ड मैंने आपको इसलिए रिकमेंड किया क्योंकि आप बड़े से लेकर अपने छोटे स्पेंड्स पे इस वाले कार्ड के थ्रू अच्छा खासा डिस्काउंट ले सकते हो। इवन यहां तक कि दिवाली सेल के अंदर भी आपको इस कार्ड पे दस दस परसेंट के डिस्काउंट देखने को मिल जाते हैं। लेकिन भाई शर्त एक ही है कि आपका यहाँ पे सिविल स्कोर थोड़ा ज्यादा होना चाहिए और ये वाले कार्ड के लिए आपको एनुअल फीस और ज्वाइनिंग फीस पे करना पड़ता है। लेकिन भाई मान के चलते हैं कि अगर आपका सिविल स्कोर ही जनरेट नहीं हुआ है या फिर अगर आपका सिविल स्कोर बहुत ज्यादा बेकार है, आपको कोई भी Credit Card ऑफर नहीं मिल रहा, तो भाई उस केस के अंदर अब आता है हमारा एफडी बेस्ड Credit Card. अब देखो ये वीडियो भाई कोई भी पेड प्रमोशन नहीं है, मैंने जितने भी Credit Card का एक्सपीरियंस किया है वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो हमारे यहाँ पे सबसे पहले नंबर पे आता है कोटक का ड्रीम डिफरेंट कार्ड जो कि बंद हो चुका है, तो उसको साइड कर दो। उसके बाद दूसरे नंबर पे आता है वन कार्ड Credit Card. अब देखो मैंने अपना पहला कार्ड ना वन कार्ड Credit Card ही अप्लाई किया था, क्योंकि यार देखो जिनका भी सिविल स्कोर बिल्ड नहीं होता ना और उनको एक लाइफ टाइम फ्री कार्ड भी चाहिए तो भाई उनको अपना एक पहला एफडी बेस्ड Credit Card लेना ही पड़ता है।
अगर वो नहीं लेते तो भाई बार बार Credit Card अप्लाई कर करके अपने सिविल के अंदर बेकार की इंक्वायरी भी लगा लेते हैं और फ्यूचर में जाके उनको कोई Credit Card भी नहीं मिलता। तो भाई मैंने भी अपना दिमाग लगाया, जब मेरे को अपना कार्ड अप्लाई करना था मैंने एफडी बेस किया, मैंने पांच हजार रुपए की एफडी करवाई और उतनी लिमिट का मेरे को Credit Card मिल गया। मैंने उसका तीन महीने कंटिन्यू बेसिस पे यूज किया, उसका थर्टी परसेंट में यूज करता था और उसके तुरंत बाद ही मेरे सिविल के अंदर इंक्वायरी लग गई थी, यानी कि रिपोर्ट चढ़ गई थी और उसके बाद मेरे को एक्सिस, आईडीएफसी, एसबीआई जितने भी Credit Card थे मतलब सबका अप्रूवल टाइम टू टाइम मिलने लगा। लेकिन सवाल यह आता है कि आपको आज की डेट में भी one card credit card apply करना चाहिए, तो भाई आंसर is no, क्योंकि आज की डेट में वन कार्ड Credit Card के ऑफर ना बहुत ज्यादा गिर चुके हैं। जब मैंने अप्लाई किया था तो भाई ठीक ठाक ऑफर थे और मेरे को Credit Card भी इंस्टेंट अप्रूव होकर मिल गया था। लेकिन अगर आप आज जाओगे Credit Card को अप्लाई करने के लिए तो वो कुछ ना कुछ एरर दिखा के आपका जो कार्ड है रिजेक्ट कर देगा। लेकिन भाई इससे भी तगड़े लेवल का जो कार्ड आता है वो पता है कौन सा है? एसबीएम बैंक का क्रेडिलियो Credit Card. अब देखो इस कार्ड को मैंने लिस्ट में इसलिए रखा है क्योंकि आज की डेट में इससे बेस्ट कोई Credit Card ही नहीं है एफडी बेसिस पे, क्योंकि पता है आपको इस कार्ड को अप्लाई करने के बाद ना आपको यहाँ पे चौंतीस सौ से पैंतीस सौ रुपए के Welcome Benefits मिल जाते हैं, यानी कि आपको यहाँ पे सिर्फ सोलह सौ रुपए देने पड़े और उसके बदले में आपको Credit Card भी मिल गया और अमेज़न या फिर मिंत्रा के आपको वाउचर वगैरह भी देखने को मिल जाएंगे। तो भाई एक बार मैं आपको डिटेल में इसके बेनिफिट बता देता हूं, लेकिन भाई उससे पहले ना दो तीन चीजें सुन लो। तो भाई सबसे पहले तो इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए आप जितने भी एफडी एसबीएम बैंक के अंदर क्रिएट करवाते हो उस पर आपको सेवन परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट रेट दिया जाता है और कार्ड अप्लाई हो जाने के बाद अगर आप इसका यूज कहीं पे भी करते हो तो यहां पे आपको वन परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक दिया जाएगा। लेकिन अगला बेनिफिट इससे भी तगड़ा है, ये Credit Card ना आपका सिविल स्कोर बिल्ड करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। अब देखो या तो आपका सिविल स्कोर बिल्ड नहीं होगा या फिर वो बिल्ड ऑलरेडी होगा, तो अगर आप अपने सिविल स्कोर को बढ़ाना चाहते हो तो भी कार्ड आपके काम आ सकता है, या फिर अगर आप अपने सिविल स्कोर को जनरेट करना चाहते हो तो भी कार्ड आपके बहुत काम आ सकता है। बाकी इस Credit Card के अंदर आपको एश्योर्ड गिफ्ट भी देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था इस कार्ड पे आपको gift card and discounted voucher मिलेंगे जिनकी वैल्यू तैंतीस सौ रुपए प्लस होती है और ये गिफ्ट वाउचर आपको Amazon, Zomato, Swiggy, Nykaa, book my show या फिर मैकडोनल्ड्स वगैरह के मिल जाएंगे, जिनका यूज आप मंथली बेसिस पे कर सकते हो। इसका मैं यहाँ पे आपको पूरा चार्ट लगा दूंगा, आप चाहो तो यहाँ पे पढ़ भी सकते हो। और ये वाला कार्ड अभी एक ही प्लेटफॉर्म पे लॉन्च किया गया है जो कि हमारा पावर्ड बाय वीजा है और इस कार्ड के अंदर जितना भी आप एफडी करवाते हो वो सिक्योर बाय डीआईसीजीसी है। अब देखो डीआईसीजीसी आरबीआई के सब्सिडरी बॉडी है जो कि आपको मैक्सिमम पांच लाख रुपए का इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है। अगर by any chance SBM bank डूब जाता है तो आपने जितनी भी एफडी करवा रखी है वो आपको हंड्रेड परसेंट वापस मिल जाएगा, मैक्सिमम पांच लाख तक। अगर बात की जाए यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए आपके यहाँ पे मिनिमम एज एटीन प्लस होनी चाहिए और वहीं पे आपके पास डॉक्यूमेंटेशन के नाम पे आपका वैलिड पैन कार्ड होना चाहिए और आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए जो कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से लिंक होना चाहिए, तभी आप इस Credit Card को अप्लाई कर सकते हो। और ध्यान रखना कार्ड अप्लाई करने के लिए आपको कोई भी सिविल स्कोर, कोई भी इनकम प्रूफ या फिर कोई भी डॉक्यूमेंटेशन का प्रोसेस करने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे दो बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले तो आप जितने की भी एफडी बनवाते हो उसका नाइन्टी परसेंट ही आपको credit लिमिट में दिया जाता है और उसके बाद इस कार्ड के अंदर फर्स्ट ईयर में कोई फीस नहीं है, लेकिन रिन्यूअल फीस की टू फोर्टी नाइन रुपीज है और उसको भी आप वेव ऑफ करवा सकते हो अगर आप अपने कार्ड से एक साल के अंदर मिनिमम ढाई हजार रुपए भी स्पेंड कर लेते हो तो। तो दोस्तों कार्ड अप्लाई का डायरेक्ट लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे रखा है, वहां से आपको एसबीएम क्रेडिलियो Credit Card के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आप इसको जैसे ही ओपन करते हो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलने वाला है। इसके बाद सिंपली आपको ज्वाइन एसबीएम क्रेडिलियो।
पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से एक एसएमएस भेजा जाएगा ताकि आपका नंबर यहाँ पे वेरीफाई हो सके। उसके बाद आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल के सिंपली कंफर्म ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आपको एफडी अमाउंट सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे को मिनिमम पांच हजार रुपए और मैक्सिमम पचास हजार रुपए सिलेक्ट करने का ऑप्शन दिया जा रहा है। तो भाई मैं यहाँ पे पांच हजार ही सिलेक्ट करने वाला हूं। तो यहाँ पे मेरी एफडी एक साल पच्चीस दिन के लिए बनाई जा रही है, जिसपे कि इंटरेस्ट रेट मेरे को सेवन परसेंट पर एनम का दिया जाएगा। डिपॉजिट अमाउंट यहाँ पे मेरा पांच हजार रुपए रहने वाला है। मैच्योरिटी अमाउंट मेरा पांच हजार तीन सौ पचासी रुपए हो जाएगा और यहीं पे आपकी मैच्योरिटी डेट भी शो हो रही है। और यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी credit लिमिट पैंतालीस सौ रुपए की है, क्योंकि यहाँ पे जितनी भी आप एफडी करवाते हो ना उसका नब्बे परसेंट आपको दिया जाता है। अब देखो यहाँ पे आप ये मत सोचने लग जाना कि भाई मेरे पांच सौ रुपए कहाँ गए। देखो जो आपके पांच सौ रुपए ना वो हंड्रेड परसेंट सिक्योर पड़े हुए हैं, बस आपको यहाँ पे नब्बे परसेंट की लिमिट ही प्रोवाइड करी जा रही है। लेकिन भाई मैं आपको सही बता रहा हूँ, इनके बेनिफिट इतने तगड़े लेवल के हैं, अगर मेरे को अस्सी परसेंट भी लिमिट मिलती ना तो भी मैं अप्लाई करता हूँ। तो भाई यहाँ पे आपको जिनकी जो भी टर्म एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट करना है और सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो आपको अपना पैन कार्ड का वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा। तो भाई आप अपना पैन कार्ड नंबर डाल देना, उसके बाद पर्सनल डिटेल के अंदर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, मदर नेम डाल देना है। उसके बाद आपको यहीं पे ईमेल आईडी डालने का ऑप्शन आ जाएगा। तो भाई आप अपनी ईमेल आईडी डाल के उस पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पे वेरीफाई करवा देना। और यहीं पे आपको मैरिटल स्टेटस सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो भाई आप बता देना सिंगल हो या मैरिड हो, ये बताने के बाद आपको सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो हमको अपना आधार वेरिफिकेशन भी करवाना पड़ेगा। तो भाई जो भी आपका आधार नंबर हो वो आप डाल देना। उसके बाद जो भी इनकी टर्म एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट करके सिंपली आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपके आधार कार्ड के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल के सिंपली उसको कंफर्म कर देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसने हमारे आधार कार्ड को वेरीफाई करते हुए हमारे यहाँ पे proper address, date of birth और जेंडर ये तीनों चीजें निकाल ली है। आपको सिंपली इसको कंफर्म कर देना है। और भाई देखो एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, मान के चलते हैं जो एड्रेस आपके आधार कार्ड के अंदर है वो भाई अपडेटेड नहीं है, तो भाई मेक श्योर करना कि आपको अपना अपडेटेड एड्रेस यहाँ पे एंटर करना है, क्योंकि जो इनका फिजिकल कार्ड होगा ना वो आपके इसी एड्रेस पे डिलीवर किया जाएगा। तो भाई देखो अगर आपका एड्रेस यहाँ पे गड़बड़ हो तो आपको यहाँ पे ऐड न्यू एड्रेस का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पे क्लिक करके अपना नया एड्रेस डाल सकते हो। उसके बाद आपको सिंपली उसको कंफर्म कर देना है। और उसके बाद आपको अपनी फाइनेंशियल डिटेल भी बतानी पड़ेगी। तो भाई सबसे पहले तो आप सिलेक्ट कर लेना सैलरी पर्सन हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, अगर आप स्टूडेंट भी हो तो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। हमने यहाँ पे देख सकते हो सैलरी सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको अपनी कंपनी के बारे में बताना पड़ेगा कि आप किस कंपनी के अंदर काम करते हो और सिलेक्ट कर लेना कि आप प्राइवेट सेक्टर के अंदर हो या फिर गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर। उसके बाद आपको अपनी कंपनी का यहाँ पे प्रॉपर नाम बताना है, नाम बताने के बाद उसका एड्रेस बताना है और एंड में आपकी टोटल एनुअल इनकम बताने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अपनी नॉमिनी डिटेल भी एंटर करनी पड़ेगी। भाई बाई चांस मान के चलते हैं अगर आपके साथ कोई दुर्घटना घट जाती है तो जो भी आपका एफडी वाला पैसा है ना वो इसी नॉमिनी को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो भी नॉमिनी का नाम, नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ और नॉमिनी के साथ आपका क्या रिलेशनशिप है, ये सारी चीजें बताने के बाद आपको नॉमिनी का एड्रेस भी यहाँ पे कंफर्म करना पड़ेगा। उसके बाद आपको सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब नेक्स्ट पेज पे आपको अपना बैंक अकाउंट वेरीफाई करवाना होगा, जिस भी बैंक से आप अपना पैसा पे करना चाहते हो। तो भाई यहाँ पे आपको सिंपली अपना अकाउंट नंबर, उसके बाद उसको दोबारा से कंफर्म कर देना और उसके बाद जो भी आपका आईएफएससी कोड हो वो आपको एंटर कर देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो आईएफएससी कोड डाल दी, आपका यहाँ पे ब्रांच आ जाएगा।
आपको सिंपली वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपके बैंक अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए ये लोग एक रुपए credit करेंगे। अगर वो पैसा credit हो जाता है तो भाई आपका यहाँ पे बैंक अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। और अकाउंट वेरीफाई होने के बाद भी आपके पास पेमेंट ऑप्शन बहुत सारे आ जाएंगे, जैसे गूगल पे, फोन पे, मतलब जो भी एप्लीकेशन आपके फोन के अंदर है वो सारी आ जाएंगी। अब भाई देखो एप्लीकेशन कोई भी से आप सिलेक्ट कर लो, लेकिन एक चीज ध्यान रखना, जो आपका पेमेंट है ना वो इसी अकाउंट से पे होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने सिंपली गूगल पे सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको डिपॉजिट फाइव थाउजेंड पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा एफडी का अमाउंट है वो सक्सेसफुल डिपॉजिट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको एक अपनी वीडियो केवाईसी भी कंप्लीट करवानी पड़ेगी। तो भाई देख सकते हो आपको सिंपली रिसेंट लिंक पे क्लिक कर देना है। अब देखो जो भी आपने यहाँ पे जीमेल अटैच कर रखी थी ना, उस जीमेल पे आपको एक वीडियो केवाईसी का लिंक भेजा जाएगा, आपको उसी लिंक पे क्लिक कर देना है। और वीडियो केवाईसी के अंदर इनकी तरफ से एक एजेंट आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा और वो कुछ आपसे क्वेश्चन कर सकता है जो कि आपने फिल कर रखे होंगे। और उसके बाद आपको अपना पैन कार्ड यहाँ पे प्रॉपर शो करना पड़ेगा। उसके बाद एक पेपर पे आपको सिग्नेचर करके भी दिखाना पड़ेगा। और भाई देखो अगर आपके माइंड में भी कुछ क्वेश्चन उठते हैं ना तो आप उस एजेंट से पूछ सकते हो। और उसके बाद आपके पास भी ऐसा thank you का पेज आ जाएगा। और भाई देखो यहाँ पे मेरे को कह रहा है कि आपको मिनिमम चौबीस घंटे का वेट करना है, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा वेट करता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कार्ड मिला या फिर नहीं मिला। अब देखो भाई दस से बीस मिनट वेट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास कॉन्ग्रेचुलेशन करके मैसेज आ चुका है और एसबीएम बैंक की तरफ से मेरे को मेरा गिल्ड Credit Card ऑफर कर दिया गया है। यहाँ पे आपको सिंपली पर्सनलाइज your card पे क्लिक कर देना है और इनकी एप्लीकेशन के अंदर जाके जो भी आपके डोमेस्टिक या फिर इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन है उसको आप इनेबल कर लेना। उसके बाद आप इस Credit Card का यूज कहीं पे भी कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे पांच से छह दिन का वेट करना है, जो आपका फिजिकल कार्ड है ना, जो आपने यहाँ पे एड्रेस डाल रखा है वहां पे डिलीवर हो जाएगा। अब देखो इस वीडियो के अंदर मैंने कुछ कार्ड को नहीं लिया क्योंकि भाई उन Credit Card अप्लाई करने के लिए थोड़ा सिविल स्कोर हमको और ज्यादा हाई चाहिए और हमको वहां पे इनकम प्रूफ वगैरह भी सबमिट करना पड़ सकता है, जैसे कि हमारा फ्लिपकार्ट Credit Card, उसके बाद हमारा एचडीएफसी बैंक का मिलीनिया कार्ड जो कि थोड़ा सा अभी डिवेल्यूट हो चुका है इसलिए मैंने इसको भी यहाँ पे नहीं रखा। और उसके बाद हमारे यहाँ पे लास्ट एचडीएफसी बैंक का टाटा नियो Credit Card, इस कार्ड को भी अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे थोड़े बहुत हायर सिविल स्कोर की जरूरत होती है। तो भाई बस मेरा ये कहना है, अगर आपका सिविल स्कोर बहुत ज्यादा गिरा हुआ है तब आप एसबीआई बैंक का क्रेडिलियो कार्ड अप्लाई करो और उसके बाद दो तीन महीने यूज करने के बाद आपके सिविल के अंदर इंक्वायरी लग जाएगी और उसके बाद आप कोई सा भी कार्ड यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो जो कि आपका बेसिक लेवल का कार्ड होता है। और जब आप बेसिक लेवल का कार्ड ले लेते हो तो उसको भी आप थोड़ा बहुत यूज करो। उसके बाद थोड़े बहुत जो मार्केट के अंदर Best Credit Card है उनको भी आप इजीली अप्लाई कर सकते हो और वो भी आपके बिना किसी रिजेक्शन के अप्रूव हो जाते हैं। तो वही ये मैंने आपको स्टार्टिंग से पहला Credit Card अप्लाई करने से लेके और अपना Best Credit Card अप्लाई करने तक का पूरा रोड मैप दे दिया है। बस आप इसको फॉलो करते जाओ, उसके बाद आपको Credit Card मिलते जाएंगे। बाकी इसी तरह अगर आपको प्रीमियम कार्ड्स पे भी एक कंपैरिजन वीडियो चाहिए या फिर मार्केट के अंदर जो Best Credit Card है उन पे एक प्रॉपर वीडियो चाहिए तो भाई आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, उस पर वीडियो जरूर बनाई जाएगी। और Credit Card को अप्लाई करने में अगर आपके पास रिएक्शन आ रही हो तो भाई उसका भी रीजन आप मेरे को बता सकते हो, हो सकता है कि उसको भी सॉल्व कर दिया जाए कमेंट बॉक्स के अंदर ही। तो भाई मिलते हैं अपनी अगली किसी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।